Hello friends, Uttam Singh academy आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Aman Dangi और आज हम पढ़ेंगे सेल। सेल पढ़ने से पहले आपको मालूम होना चाहिए कि सेल की डिस्कवरी किसने की। तो ये जो आपको पिक्चर दिख रही है ये है रॉबर्ट हुक। ये रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में सेल्फ मेड सिंपल माइक्रोस्कोप की सहायता से सेल की खोज की थी। इन्होंने कॉर्क प्लांट लिया था, उसकी छाल ली और उसको माइक्रोस्कोप में जब इन्होंने देखा तो इन्होंने पाया कि उसमें छोटे छोटे रूम्स बने हुए हैं। उन रूम्स को इन्होंने सेल्स कहा। ये एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है लिटिल रूम। अब टाइप्स ऑफ सेल्स होती हैं तो दो प्रकार की कोशिकाएँ होती हैं, जैसे प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका। देखिए इनके नाम में ही मीनिंग है। कैरियन शब्द लिया गया है लैटिन वर्ड से, इसका मतलब होता है न्यूक्लियस मतलब केंद्रक, और प्रो मतलब होता है प्रिमिटिव, प्रिमिटिव मतलब शुरुआती या फिर पुराना बोल सकते हैं। तो पुराना न्यूक्लियस जिनका होगा वो सेल्स रखी जाएँगी हमारे प्रोकैरियोट में, और जिनका नया न्यूक्लियस होगा उनको रखा जाएगा यूकैरियोटिक में। तो प्रोकैरियोट्स में ऐसी सेल्स होती हैं जिनके अंदर न्यूक्लियस डिफाइंड नहीं होता कि न्यूक्लियस कहाँ से है, उनका जो भी डीएनए और आरएनए है वो साइटोप्लाज्म में तैरता रहता है। तो इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है हमारा बैक्टीरिया। और यूकैरियोटिक सेल्स जो रहती हैं वो उनके अंदर प्रॉपर न्यूक्लियस होता है और प्रॉपर अदर कोशिकांग होते हैं। इनके एग्जाम्पल हैं फंजाई, प्लांट्स और एनिमल्स। अब प्रोकैरियोटिक सेल अगर हम देखें तो इसमें मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती। जैसे कि अगर मान लो आप इस सेल्स को देखो तो इसके अंदर जो आपको डीएनए दिख रहा होगा, क्रोमेटिन मटेरियल, क्रोमोसोम, कुछ भी इसको कह लीजिए, ये अगर प्रॉपरली इसके ऊपर एक मेम्ब्रेन पाई जाती तो इसको अपन न्यूक्लियस बोलते, लेकिन ऐसा यहाँ नहीं है, इसलिए इसको अपन ने प्रोकैरियोटिक सेल में रखा। इसमें बहुत ही कम स्ट्रक्चर रहते हैं अंदर की तरफ, जैसे कि छोटे-छोटे आपको डॉट्स दिख रहे होंगे, राइबोसोम्स हैं जो प्रोटीन का निर्माण करते हैं। ये एक संरचना दिख रही होगी, ये मीजोसोम्स हैं। ये सिंपल कोशिकांग होते हैं जो छोटे-छोटे फंक्शन करते हैं। इसी प्रकार से ये जो बाहर आपको एक चीज़ दिख रही होगी इसको अपन बोलते हैं फ्लैजिला। फ्लैजिला किस काम में आते हैं? मोटिलिटी के। जैसे अगर बैक्टीरिया को एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो वो इस फ्लैजिला के माध्यम से मूव करेगा। अब हमारी यूकैरियोटिक सेल है, तो यूकैरियोटिक सेल का जो मेन फीचर होता है वो ये होता है कि इसका जो न्यूक्लियस है उसके ऊपर मेम्ब्रेन्स पाई जाती हैं, जिससे उसका स्ट्रक्चर मेंटेन रहता है। कुछ स्पेशल कोशिकांग ये इसके अंदर पाए जाते हैं। इसके अंदर लीनियर डीएनए होता है और जिसमें हिस्टोन पाया जाता है। अब यूकैरियोटिक जो सेल्स रहती हैं वो यूनिसेलुलर मतलब एक कोशिकीय जीवों और मल्टीसेलुलर मतलब बहुकोशिकीय जीवों का निर्माण कर सकती हैं। इनको हम आगे देखेंगे। तो सबसे पहले हम देख लें कि प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल में अंतर क्या होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, अगर आपने इसको देख लिया तो आप प्रोकैरियोट और यूकैरियोट से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे। सबसे पहले अगर हम देखें तो प्रोकैरियोटिक जो सेल्स रहती हैं वो छोटी होती हैं साइज में। आपको ये साइज याद नहीं करनी कितनी होती है, आप इतना याद रखिए कि यूकैरियोटिक से अगर कंपैरिजन किया जाए तो प्रोकैरियोटिक छोटी होती हैं।
प्रोकैरियोट में कभी भी बहुकोशिकीय जीव नहीं बनते, केवल कैसे जीव बनते हैं? यूनिसेलुलर, मतलब एक कोशिकीय जीव। लेकिन यूकैरियोटिक में यूनि और मल्टीसेलुलर दोनों प्रकार के जीव बन सकते हैं। जो प्रोकैरियोटिक सेल है इसके ऊपर एक ही मेम्ब्रेन पाई जाती है और एक ही सेल वॉल पाई जाती है, लेकिन जो यूकैरियोटिक सेल है इनके ऊपर डबल मेम्ब्रेन भी पाई जा सकती है। प्रोकैरियोटिक सेल में मैं बता चुका हूँ कि न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, यूकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस पाया जाता है। प्रोकैरियोटिक सेल में जो इसका डीएनए होता है वो सिंपल प्रकार का होता है, अपन सिंपल डीएनए को बोलते हैं सर्कुलर डीएनए, और इसमें कॉम्प्लेक्स डीएनए पाया जाता है जिसको अपन बोलते हैं लीनियर डीएनए। प्रोकैरियोटिक सेल में कोई भी हिस्टोन नहीं पाया जाता। हिस्टोन ऐसे प्रोटीन होते हैं जो डीएनए को बाइंड करते हैं, तो प्रोकैरियोट में हिस्टोन की आवश्यकता नहीं होती, यूकैरियोट में हिस्टोन की आवश्यकता होती है, इसलिए पाए जाते हैं। प्रोकैरियोट्स में कुछ सिंपल कोशिकांग को छोड़कर कॉम्प्लेक्स कोशिकांग नहीं पाए जाते, यूकैरियोट्स में कोशिकांग पाए जाते हैं। जो राइबोसोम्स होते हैं प्रोकैरियोट्स के, ये होते हैं सेवेंटी एस। याद रखना ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा पूछने वाला सवाल है। जो राइबोसोम्स होते हैं प्रोकैरियोट्स में ये सेवेंटी एस होते हैं और यूकैरियोट्स में एट्टी और सेवेंटी दोनों होते हैं। और सेल डिवीजन प्रोकैरियोट्स में कैसा होता है? फिजन। फिजन सबसे सिंपलेस्ट डिवीजन होता है जिसमें एक बैक्टीरिया एक से दो में कन्वर्ट हो जाता है, सिंपल डिवीजन होता है। और जो यूकैरियोट्स होते हैं इनमें माइटोसिस और मियोसिस दो प्रकार के सेल डिवीजन होते हैं। प्रोकैरियोट्स में साइटोस्केलेटन नहीं पाया जाता, मतलब जो कोशिका के अंदर शेप बनाने वाली संरचना है वो नहीं पाई जाती, केवल फ्लैजिला पाया जाता है जो उसको मूव कराने के काम में आता है। इसका एग्जाम्पल है बैक्टीरिया, रिकेट्सिया, इस तरह के इसके एग्जाम्पल है जो सिंपल ऑर्गेनिज्म है। और यूकैरियोट सेल में फंगस, प्लांट्स और एनिमल्स। न्यूक्लियस की अगर हम बात करें तो न्यूक्लियस एक्चुअली है क्या? तो न्यूक्लियस एक प्रोमिनेंट ऑर्गेनेल है, मतलब कोशिकांग है जो प्रोमिनेंट होता है, सेल के बीच में पाया जाता है और पूरी सेल को संचालित करता है, इसीलिए न्यूक्लियस को कोशिका का ब्रेन कहा जाता है। इसमें एक मेम्ब्रेन बाहर की ओर होती है और एक मेम्ब्रेन अंदर की ओर होती है, और इन मेम्ब्रेन के मध्य में छोटे-छोटे छिद्र पाए जाते हैं जिससे न्यूक्लियस और पूरी सेल से कनेक्शन बनाता है। अगर हम देखें तो इसमें कुछ चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे न्यूक्लियोओलस पाया जाता है न्यूक्लियस के अंदर, तो ये एक सॉलिड संरचना होती है। इसका काम आपसे पूछा जाता है तो आप याद रखिएगा, जो न्यूक्लियोलस है इसका काम होता है राइबोसोम्स का निर्माण। राइबोसोम्स बने रहते हैं आर आर एन ए से, इसलिए याद रखना ये आर आर एन ए का निर्माण करेगा, आर आर एन ए से निर्माण होगा राइबोसोम्स का। तो या तो आपके ऑप्शन में ऐसा दे दिया जाएगा कि न्यूक्लियस में से कौन सा काम करता है, राइबोज तो राइबोसोम सिंथेसिस या फिर आर आर एन ए सिंथेसिस. और न्यूक्लियोप्लाज्म पाया जाता है। न्यूक्लियोप्लाज्म कुछ नहीं है, आप इतना समझ लीजिए कि न्यूक्लियस के अंदर जितना भी लिक्विड भरा हुआ है वो न्यूक्लियोप्लाज्म है। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया भी एक ऐसी कोशिका अंग है जो यूकैरियोट्स में पाई जाती है और इसके ऊपर भी दो मेम्ब्रेन्स पाई जाती हैं। एक अभी हमने न्यूक्लियस देखा उसमें भी दो मेम्ब्रेन्स थी, और जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसके ऊपर भी दो मेम्ब्रेन्स रहती हैं। इसकी बाहर की मेम्ब्रेन जो रहती है वो सिंपल रहती है और अंदर की मेम्ब्रेन इस तरीके से फोल्डेड रहती है ताकि इसके अंदर का जो सरफेस एरिया है, जो इसका क्षेत्रफल है, उसको बढ़ाया जा सके। माइटोकॉन्ड्रिया का बेसिकली आपसे काम पूछा जाता है तो क्या काम है इसका? इसका काम होता है सेलुलर रेस्पिरेशन, मतलब ग्लूकोज फैट और प्रोटीन का उपयोग करके ये ऊर्जा का निर्माण करता है, इसलिए इसका दूसरा नाम होता है पावर हाउस ऑफ सेल। ये ऐसी जगहों पर ज़्यादा पाया जाता है, ऐसी सेल्स पर ज़्यादा पाया जाता है जहाँ अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जैसे कि हमारी मांसपेशियों की कोशिकाएं होती हैं, उनमें माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या अधिक होती है। अब हम देखें प्लास्टिड को, तो प्लास्टिड केवल, अ, प्लांट सेल में पाया जाता है, एनिमल सेल में नहीं पाया जाता। प्लास्टिड भी एक ऐसा कोशिकांग है जिसके ऊपर दो मेम्ब्रेन पाई जाती है, एक आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन। ये दो प्रकार का होता है, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। देखिए क्रोमो मतलब होता है, क्रोमा शब्द से ये लिया गया है, मतलब होता है कलर्स। तो जो कलर्स अपने अंदर संचय करेगा उसको अपन बोलेंगे क्रोमोप्लास्ट। और ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूको मीन्स Biology में होता है व्हाइट, और प्लास्ट मतलब ये जो कोशिकांग है इसके लिए, तो ल्यूकोप्लास्ट मतलब व्हाइट कलर की जो चीज़ अपने अंदर स्टोर करेगा उसको अपन ल्यूकोप्लास्ट बोलेंगे, और जो रंगीन चीज़ों को अपने अंदर स्टोर करेगा उसको अपन क्रोमोप्लास्ट बोलेंगे। क्रोमोप्लास्ट में भी एक मोस्ट कॉमन जो है वो है क्लोरोप्लास्ट। जितने भी ग्रीन पत्तियां, तने, जितनी भी चीज़ें आप देखते हो वो सब की सब ग्रीन है, किसकी वजह से? इस क्लोरोप्लास्ट की वजह से। और जितने भी आप रंगीन सब्जियां, फल, जितनी भी चीज़ें देखते हैं वो सभी किसकी वजह से कलर है? क्रोमोप्लास्ट की वजह से। और जो मूली का कलर आप देखते हैं व्हाइट किसकी वजह से है? ल्यूकोप्लास्ट की वजह से। तो मेनली आपको सारे प्लास्टिड का फंक्शन याद नहीं रखना, आप केवल इतना याद रखिए कि जो क्लोरोप्लास्ट है इसका फंक्शन होता है प्रकाश संश्लेषण करना, मतलब फोटोसिंथेसिस करना। ये सौर की ऊर्जा को अवशोषित करके उसको ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। अगला हमारा कोशिकांग है राइबोसोम्स। तो राइबोसोम्स में याद रखिएगा, राइबोसोम सबसे छोटे कोशिकांग हैं, इनके ऊपर कोई भी किसी भी प्रकार की मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती। ये दो प्रकार के होते हैं, सेवेंटी एस और एट्टी एस। प्रोकैरियोट्स में केवल सेवेंटी एस राइबोसोम्स पाए जाते हैं और यूकैरियोट्स में सेवेंटी एस और एट्टी एस दोनों प्रकार के राइबोसोम्स पाए जाते हैं। अब इनके सब यूनिट्स पर भी सवाल आता है, तो आपको इसके याद रखना है जो सेवेंटी एस राइबोसोम है ये मिलकर के बनता है फिफ्टी एस से और थर्टी एस से। याद रखना, गलती मत करना, थर्टी और फिफ्टी ऐड मत कर देना, नहीं तो एट्टी हो जाएगा, तो ऐड नहीं करना है। आपको सिंपली याद रखना है जो सेवेंटी एस राइबोसोम है ये फिफ्टी और थर्टी से मिलकर बनता है, और जो एट्टी एस राइबोसोम है ये सिक्सटी एस और फोर्टी एस से मिलकर के बनता है। इसका काम क्या होता है राइबोसोम्स का? तो राइबोसोम प्रोटीन का निर्माण करते हैं, इसलिए इनको प्रोटीन फैक्ट्रीज भी कहा जाता है। राइबोसोम कहीं भी उपस्थित हो, काम केवल एक, प्रोटीन का निर्माण। अब है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एक सिंगल मेम्ब्रेन से बनी हुई संरचना होती है। ये पूरी सेल में फैला रहता है। ये दो प्रकार का हो सकता है, रफ और स्मूथ। इसको रफ और स्मूथ हम किस आधार पर बोलते हैं? जिस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर छोटे-छोटे राइबोसोम्स पाए जाएं उसको अपन बोलते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और जिसके ऊपर राइबोसोम्स नहीं पाए जाते उसको अपन बोलते हैं स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब क्वेश्चन कई बार ये भी आ जाता है कि इस रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर किस प्रकार का राइबोसोम्स पाया जाता है, तो हमेशा याद रखिएगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर जो राइबोसोम्स पाया जाएगा वो हमेशा एट्टी एस होगा, और जो साइटोप्लाज्म राइबोसोम पाया जाएगा वो हमेशा सेवेंटी एस होगा।
काम क्या क्या होता है इनका? तो जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर राइबोसोम्स पाए जा रहे हैं, इसलिए इसका काम होता है प्रोटीन निर्माण। और जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, इसके ऊपर राइबोसोम्स नहीं पाए जाते, इसलिए ये निर्माण करता है लिपिड का, मतलब फैट का या वसा का। गोल्जी एपरेटस, गोल्जी एपरेटस भी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की तरह ही एक संरचना होती है जो सिंगल मेम्ब्रेन से बनी रहती है। इसका मेन काम क्या होता है? पैकेजिंग और ट्रांसपोर्ट, मतलब जो भी प्रोडक्ट पूरी सेल में बन रहे हैं और आवश्यकता जिनकी है कहीं और ट्रांसपोर्ट करने की, तो वो किसके माध्यम से ट्रांसपोर्ट किए जाएंगे? गोल्जी बॉडी के माध्यम से। केवल इतना ही क्वेश्चन आता है इसमें, आपसे ये पूछा जाएगा कि गोल्जी बॉडी का क्या काम है, तो packaging and transport. Lysosome, lysosome को सुसाइडल बैग्स कहा जाता है, सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन। क्यों बोला जाता है? क्योंकि लाइसोसोम के अंदर कुछ एंजाइम्स पाए जाते हैं जो स्वयं की कोशिका को भी नष्ट कर सकते हैं और किसी दूसरी कोशिका को भी नष्ट कर सकते हैं। अब ये आवश्यकता अनुसार कार्य होता है। जैसे कि आप ऐसा मान लीजिए कि जैसे कोई कोशिका है, उस कोशिका की उम्र पूरी हो चुकी है, या फिर उस कोशिका में कैंसरस जीन डेवलप हो चुकी हैं, या फिर उस कोशिका में वायरस का इन्फेक्शन हो चुका है, तो ऐसी कंडीशन में इन तीनों स्थितियों में ये लाइसोसोम उस सेल के अंदर फट जाएगा और इसके एंजाइम सारे बाहर निकल आएंगे, जिसके कारण कोशिका में केमिकल रिएक्शंस स्टार्ट हो जाएंगी और कोशिका नष्ट हो जाएगी। पर हमेशा ये स्वयं को मारने के लिए कार्य नहीं करता, कई बार ये हमारी सेल की रक्षा भी करता है। जैसे कि जो डब्ल्यूबीसी होती हैं ये फैगोसाइटोसिस करती हैं अदर ऑर्गेनिज्म का। जैसे कि बैक्टीरिया आपके बॉडी के अंदर आया तो डब्ल्यूबीसी उसके पास जाएंगी और उसको खा लेंगी। उस खाने की प्रक्रिया को ही फैगोसाइटोसिस कहा जाता है। और जैसे ही उसको खाएंगी तो उसके अंदर का जो लाइसोसोम है वो उस बैक्टीरिया को नष्ट कर देगा और बैक्टीरिया डाइजेस्ट कर लिया जाएगा। तो इस तरीके से ये स्वयं की सेल्स को भी मार सकता है और दूसरी सेल्स को भी मार सकता है। स्वयं की सेल्स को मारने के कारण ही इसको नाम दिया गया है सुसाइडल बैग्स, मतलब आत्महत्या की थैली। अगला कोशिका अंग है पेरोक्सिसोम। पेरोक्सिसोम मेनली हमारे अंदर ये काम करता है कि जो भी हमारे अंदर जहरीले पदार्थों का निर्माण हो रहा है उनको डिटॉक्सीफाई करना है। ये मेनली हाइड्रोजन पेरोक्साइड के ऊपर काम करता है, इसलिए इसका नाम दिया गया है पेरोक्सिसोम। अब है सेंट्रोसोम। तो सेंट्रोसोम ऐसा कोशिका अंग है जो केवल एनिमल सेल में पाया जाता है, प्लांट सेल में नहीं पाया जाता। और ये क्या काम करवाता है? तो इसका एक ही फंक्शन है, यह कोशिका विभाजन करवाता है और इसके ऊपर किसी भी प्रकार की मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती। अब है साइटोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म कोई कोशिकांग नहीं है, ऐसी जगह है जहां पर कोशिकांग रहते हैं। तो जितना भी सेल्स के अंदर लिक्विड भरा रहता है उसको अपन साइटोप्लाज्म कहते हैं। अब आपको ये दो कंफ्यूजिंग वर्ड हमेशा लगते होंगे, साइटोप्लाज्म और प्रोटोप्लाज्म। अंतर क्या है? अगर न्यूक्लियस के अंदर के लिक्विड को और बाहर उसके बाहर के लिक्विड को, मतलब न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म को और उसके बाहर साइटोप्लाज्म को मिला दिया जाए तो उसको अपन मिला करके बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म। और अगर इनको अलग-अलग देखा जाए तो साइटोप्लाज्म न्यूक्लियस के बाहर और न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म। तो जितनी भी इसके रासायनिक और भौतिक क्रियाएं होती हैं वो सभी साइटोप्लाज्म के अंदर ही होती हैं।
साइटोस्केलेटन, साइटोस्केलेटन एक्चुअली में क्या होता है कि कोई भी एक स्केलेटन नहीं होता सेल के पास। सेल के अंदर अलग-अलग प्रकार की संरचनाएं पाई जाती हैं जो उसका शेप बनाए रखती हैं, जैसे कि माइक्रोट्यूब्यूल्स, ये छोटे-छोटे ट्यूब जैसी संरचनाएं रहती हैं जो शेप मेंटेन करती हैं। इसी प्रकार से इंटरमीडिएट फिलामेंट्स और माइक्रोफिलामेंट्स, ये ऐसा जाल बनाते हैं कि सेल का जित-, जो भी शेप रहे वो मेंटेन रहे। सेल वॉल, सेल वॉल सबसे बाहरी कवर होता है और ये एनिमल सेल में नहीं पाया जाता, प्लांट सेल में पाया जाता है, फंगस की सेल में पाया जाता है और बैक्टीरिया के सेल में पाया जाता है। आप नोट कर लीजिए, प्लांट सेल में जो सेल वॉल होती है वो बनती है सेलुलोज से, बैक्टीरिया में जो सेल वॉल होती है वो बनती है पेप्टिडोग्लाइकेन से, और फंगस में जो सेल वॉल होती है वो बनती है काइटिन से। अगला कोशिका अंग है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को पहले हम सेल मेम्ब्रेन कहते थे, पर इसके जो कैरेक्टर्स हैं वो प्लाज्मा से मेल खाते हैं, इसलिए हम इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। अब इसका जो स्ट्रक्चर समझाया था वो साइंटिस्ट के नाम है सिंगर और निकोलसन। इन्होंने एक मॉडल दिया था जिसका नाम था फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। इस मॉडल के अनुसार इन्होंने बताया था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर तीन प्रकार की चीज़ें पाई जाती हैं, लिपिड्स मतलब वसा, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स। ये स्ट्रक्चर है सेल मेम्ब्रेन का, ये आप देख सकते हैं। इसकी जो सेल मेम्ब्रेन की मोटाई होती है ये 70 एंगस्ट्रॉम होती है। इसमें ये संरचनाएं आपको दिख रही होंगी, ये संरचनाएं होती हैं ग्लाइकोलिपिड्स की, और ये बीच-बीच में जो संरचनाएं आपको रेड रेड कलर से दिख रही हैं ये होती हैं प्रोटीन्स जो इसके अंदर धसे हुए रहते हैं। ये कुछ कुछ छोटी-छोटी चीज़ें आपको ड्रॉपलेट्स के रूप में दिख रही होंगी, ये कहलाता है कोलेस्ट्रॉल। तो तीनों चीज़ें इसमें रहती हैं, लिपिड्स रहते हैं, प्रोटीन रहते हैं और कार्बोहाइड्रेट रहता है। अब हम अगर ऑर्गेनिज्म की बात करें, किस किस प्रकार के ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो मैं पहले बता चुका हूँ अभी आपको कि यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर। यूनिसेलुलर मतलब एक कोशिकीय जीव, मतलब ऐसे जीव जिनका शरीर केवल एक कोशिका से बना है, उनको अपन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं। इनमें एग्जाम्पल क्या क्या रहते हैं, अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, इन सभी के आपने नाम सुने होंगे। सिंपल स्ट्रक्चर रहता है, सिंपल बॉडी रहती है, इनमें कोई भी किसी प्रकार का अंग नहीं पाया जाता, बस कोशिका अंग पाए जाते हैं जिनके द्वारा इनका पूरा सिस्टम चलता रहता है। अगले होते हैं मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। इनका क्या मतलब है, बहुकोशिकीय जीव जो बहुत सारे सेल से मिलकर बने हैं। जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है उनमें अलग-अलग प्रकार की संरचनाएं पाई जाती हैं, जैसे कि आपने सुना होगा ऊतक मतलब टिश्यू। जब बहुत सारी सेल्स एक तरह का कार्य करने लगें तब उसको ऊतक कहते हैं। जब बहुत सारे ऊतक एक कोऑर्डिनेशन में काम करने लगें तो उसको अंग कहते हैं, मतलब ऑर्गन कहते हैं। जब बहुत सारे ऑर्गन एक कोऑर्डिनेशन में कार्य करें तब उनको ऑर्गन सिस्टम या अंग तंत्र कहते हैं। और जब अंग तंत्र आपस में कोऑर्डिनेशन बना करके काम करें तब एक बॉडी बनती है, मतलब एक शरीर का निर्माण होता है। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में टिश्यू से लेकर के जो ऑर्गेनिज्म है उसके लेवल तक, मतलब ऑर्गन सिस्टम लेवल तक ये सभी संरचनाएं आती हैं।